आज के टॉपिक में हम बात करेंगे संस्क्रीन के बारे में जिसका नाम है फोटो स्टैबल गोल्ड जो कि मैंने एक वीडियो बना रखा है फोटो स्टैबल गोल्ड के संस्क्रीन के बारे में जो कि बहुत सारे लोगों ने मुझे उसके बारे में कोश्चिन पूछा है बहु अब यह संस्क्रीम जो कि आप देख पारे स्क्रीन पर यह है फोटो स्टैबल गोल संस्क्रीम जो कि यह मैट फिनिस में आता है इसी की रिगार्डिंग मैंने एक वीडियो बनाई है जो कि मुझे बहुत सारे ऐसे कोश्चेन आ रहे हैं इसके रिगार्डिंग और जो कि बहु से लएक चैनल करना नाभूलें आपका कोई भी सबाल हो आप मुझे कमेंट बॉक्स करके मैं उसका एंसर दूआ आप मुझे Instagram, Facebook, Twitter पे follow कर सकते हैं और मुझे email भी direct कर सकते हैं जो कि आपको हमारे description box में सारे details मिल जाएंगे और हमारे channel पे भी मिल जाएंगे तो जल्दी से बात कर लेते हैं आज का जो हमारा topic है फोटो स्टाइवल गोर्ड संसीज के बारे में जल्दी से आज का question में पढ़ लेती हूं जो पहला question आ रहा है दया संकर मौरिया जी का जुन्होंने लिखा है मैम इस क्रीम को लगाने के बाद क्या हम पाउडर लगा सकते हैं तो देखिए यह संस्क्रीन है संस्क्रीन इसलिए लगाई जाती है सारे क्रीम के ऊपर क्योंकि आ अगर संस्क्रीन लगाने के बाद को पॉडर लगाते हैं तो वह बिल्कुल आपका असर नहीं करेगा तो आप लो काम नहीं करेगी वहाँ पे वह फेल हो जाएगा तो ऐसा बिल्कुल ना करें दूसरा question पूछ रहे हैं काजल जी काजल जी लिखते हैं कि मैम कलर फेर होगा नहीं देखिए संस्क्रीन लगाने का फायदा यह होता है जो आपका औरिजिनल कलर है वो खराब ना हो जाए यानि कि दूप में जाने से आपको डलने सो सकती है आपके पिंपल बढ़ने के चांस हो सकते हैं आपके मलाजमा बढ़ सकते हैं इसलिए हम लगाते हैं संस्क्रीन अपने चेहरे पे बट इसे हम गोरे नहीं होते हैं बलके अपना जो कलर है हमारा उरिजिनल उसको सेफ रखने के लिए हमें संस्क्रीम लगानी पड़ती है तो आई होप सो कि यह आपको क्लियर हो गया होगा डाउट कि संस्क्रीम लगाने से कोई गोरा नहीं होता है अनिल राले म Walker जी ने मुझसे पूचा है कि मैडम के साथ वाला सबस्क्रीम यूज कर सकते हैं तो नहीं है बताइथ हैं कि रखेंमिंट किया तो तो जी हां ये sensitive skin के लिए भी best है, dry skin के लिए भी best है, आप इस sunscreen को यूज कर सकते हैं। सेक जाहुर जी ने मुझसे पूछा है, अगर 12 घंटे तक ये है, तो क्या तीन बार लगाना जरूरी है, इनका पूछने का मतलब ये है, क्योंकि मैं हर बार recommend करती हूँ, कि आपको sunscreen दिन में तीन बार जरूरी यूज करना चाहिए, तो ये मुझसे यही पूछना चाहरे है, तो क्या ये तीन बार लगाना जरूरी है sunscreen को, जबकि 12 घंटा दावा करता है sunscreen कि ये apply करने से आपका skin में रहेगा, तो ये बस सही है, लेकिन उन लोगों के लिए ये नहीं जो लोगों के चेहरे पर बहुत सारी दिक्कत आ गई है, जैसा कि मैं हमेशा बोलती हूँ, pigmentation, malasma, acne, pimples, ऐसे सारे skin के लिए 12 घंटे वो work नहीं करता है, आपको दिन में तीन बार जरूर लगाना चाहिए, अगर आपका skin में कोई दिक्कत नहीं है, तब तो आप one time लगा के इनफ है आपके लिए, लेकिन अगर कोई दिक्कत है आपके skin में, तो बारा घंटा वो काम नहीं करेगा, आपको दिन में तीन बार जरूर लगाना है sunscreen ताकि वो आपके skin में जल्दी जल्दी असर ला सके, और आपका skin ठीक हो सके, पियनका जी मुझसे पूछती है कि क्या य ताकि जो भी धूब की किर्णे होती है वो असर ना करके आपके face पे उस sunscreen पे असर करें और वो आपके skin को जल्दी से जल्दी recover कर सके और इससे आपका skin है से रहता है सूरज की किर्णों से अगर सी रची किर्णों से आपका face safe रहेगा तो जो क्रीम आप अपलाई करें अधिति परविन जी मुझसे पूछते हैं कि कैना यूज इट अंडर आई तो बिल्कुल भी नहीं अंडर आई यानि कि आखों के नीचे यूज करने के लिए संस्क्रीम नहीं होते हैं हमेसा आपको इस एरिया को छोड़ कर ही पूरे face पे अपलाई करना होता है संस्क्रीम क नहीं कहने का मतलब ये हैं कि क्या संस्क्रीम करें सीनके बाद पचींत नहीं है या नहीं देखिए dedicated गरμο तो विल्कुल आपको पसींता होगा जिल लोगों को डर्मी नहीं सो फील यह वहतीजी मैं आपको बचाटेती यह संस्क्रीम करता है चाहे जितना वी आपको पसीना आता है यह संस्क्रीन तभी आपके स्क्रीन से जाएगा जब तक आप अच्छे से फेस्वास नहीं करेंगे तो यह बहुत ही अच्छी संस्क्रीन है उन लोगों के लिए इस्प्रेशली जिनको पसीने आते हैं सो हैरे जी मेरा आपको एंसर मिल गया होगा कि आप यह पसीने में भी यूज कर सकते हैं कोई दिक्कत वाली बात नहीं है सुमन सिंग उससे पूछते हैं कि क्या खतम हो जाएगा तो इसके बात लगाना जरूरी है या नहीं तो बिल्कुल जरूरी है संस्क्रीन का मतलब कि हमे में अच्छे से में लगाना जरूरी था क्यों कि इसके बाहें मेड़े के स्केन को सुरक्रा देती है हमें दूब में जरूरी का क्शणी इस यह प्रैगरेंसाइशंप्री यह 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 एक रैट्री संस्क्रीन है इसमें कोई भी ऐसे घ्ज़ अधेहर नहीं किये गें है यह यह बहुत यह बहुत अच्छा संज्क्रीन को यूज किया है और इनको डॉक्टर ने किया था यह उसका कोई अब तो अगर आपका कोई भी सवाल हो तो आप मुझे प्लिस कमेंट बॉक्स पर कमेंट करके वो सवाल जरूर पूछ लीजेगा और मैं पूरी कोशिज करूंगी कि मैं उसका एंसर दू और अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लिस जल्दी स सब्सक्राइब कीजिए बल आइकन को प्लेस कीजिए और आइकन सेयर करना ना भूले इससे हमें प्रोस्ताहन मिलती है तो मिलते हैं अपने नए इंफॉर्मेशन एंड गाइडलाइन के साथ आज के लिए इतना ही बाइब दोस्तो हुआ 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 हुआ